ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सिद्र जो नो ग्यो मा परोयत किमा वरी वह कुह कस्य शरमन नंबा किमा से गहनम गवेरं स्रिष्की से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहा किसने ढगा था उस पल तो अगम अतल जल भी कहा था स्रिष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्चे आकाश में रहता सदा अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता जब आर्य भारत आये तब एक विकसित संस्कृती पहले से यहां मौजूद थी दक्षिन और शायद उत्तर में भी द्रवेड़ सभ्यता फल नहीं पता नहीं पता पूल रही थी दक्षिन की भाषाएं संस्कृत से नहीं निकली हैं लेकिन वह बहुत पुरानी हैं और उनमें सहित्य का अनमोल जखीरा पाया जाता है हिमालय और दो सागरों के बीच में पहले हिंदुस्तान का आकार तो आप अच्छी तरह जानते हैं उत्तरी भारत समंदर से बहुत दूर है पुराने जमाने में उत्तर के बाशिंदों को सबसे ज़्यादा चिंता अपनी भूमी सरहदों की थी जिनहें लांग कर दुश्मन और हमलावर आया करते से लेकिन भारत के पूरब पश्चिम और दक्षन में समंदर का लंबा किनारा है दक्षन की ओर हिंदुस्तान समरा कर सिकुरता जाता है और कन्या कुमारी में पूरब और पश्चिम के दोनों किनारे मिल जाते हैं समुदरी तट पर बसने वाले कुदरती तोर से समंदर से जीविका भी पाते थे मौर्यकाल के शुरू से ही जहाज साजी एक विकास शील उद्योग था दक्षन भारत अपनी उमदा दस्तकारी और उत्पादन के लिए मशूर था जिनका वहां से समुदरी व्यापार हुआ करता दक्षन के राज्य की समुदरी शक्ती सम्रिध थी और उनके जहाज दूर के मुलकों तक समान ले जाते हैं काल्दिया, बाबिलोन, मिस्र, युनान और बाद में रोम जिस समय उत्तर भारत में बड़े सामराज्यों की नीम पड़ रही थी तब तक दक्षिन भारत में पाशान युग ही चल रहा था तमिल नाडू में एतिहासिक सब्वेता लगभग चौथी सदी इसापूर में शुरू ही जब दूर दक्षिन में चोला, पांड्या और चेरा राज्यों की स्थापना हुई उस दौर में दक्षिन भारती कबीले सत्ता परकेंद्रित राज्यों में तबदील हो रहे थे दक्षिन भारत के इतिहास के बारे में सिल्सलेवार जानकारी सबसे पहले संगम काल के साहित्ते में मिलती है ये दौर पहली से चौथी सदी इस्वी तक माना जाता है तमिल परंपरा के अनुसार तीन साहित्तिक संगम मदुरई में हुए थे दक्षिन में साहित्तिक संगमों की पुरानी परंपरा थी जिसकी मिसाल उत्तर भारत में नहीं मिलती तमिल संगम के कवी लोक साहित्ते के काफी करीब हैं दर्वारी संस्क्रिट साहित्य से बिलकुल अलग किसान का जीवन गाओं का महौल शहर का भीर भड़का और युद्ध की बेरहमी इन सब का अनुभव करके ही ये कविताय लिखी गई है है खुला इस तूद में घर की बखी जी आश है अब लगता मधूर मुझे को बात क्या कुछ बोलरी बात क्या कुछ बोलरी संगम काल की कविताएं दो तरह की थी अकम और पुरं ये अकम कविता की एक मिसाल थी अकम यानि अंदरूनी भावनाओं की प्रेम की अंतरं कविता पुरं कविता इससे काफी अलग होती है पुरं यानि बाहरी सार्वजनिक जिसमें राजाओं और युद्ध का वर्नन होता है चर्मकार की घरनी व्यागुल प्रसव देदनासे परसीली बदली के पीछे रवी कुमल आया रे आया हसता गाता आया फुद्ध सव आया रे फुद्ध सव आया रे बरसीली बदली के पीछे रवी कुमल आया रे आया हसता गाता आया फुद्ध सव आया रे फुद्ध सव आया रे फिरती हरपल भिजली वैसी राजा की अलवाद राजजीत ने आया दुश्मन भाग रहा है हार गिरते हर पल बिजली वैसी राजा की दलवार राजजीत ने आया दुश्मन भाग रहा है हार गमलहार ने राजा का सीना जम काया रे आया वस्ता काता आया उत्सव आया रे उत्सव आया रे पुरानी परंपरा के मुताबिक दक्षिन भारत जाने वाले पहले मनुष्य रिशी अगस्तिय थे जो आर्य धर्म और संस्कृति अपने साथ ले कर गए इससे पहले जब आर्यों का भारत में आगमन हुआ तो वो दर्विर संस्कृति में से काफी कुछ अपना चुके थे इस तरह दर्विर और आर्य जातियों के आपसी आदान पदान से ही भारत की मिली जुली सभ्यता का विकास हुआ छटी सदी इस्वी तक तमिल प्रदेश पर संस्कृत का काफी असर हो चुका था और वहां की कावे शैली तेजी से बदलने लगी तमिल कवी लंबी कविताएं लिखने लगे जिन्हें संस्कृत नाम कावे से जाना गया इन में सबसे प्रसिद्ध और प्राचीन महा कावे है शिलप पद्दिकारम यानि सुहाग के नुपूर सहित्तिक शैली में रचा ये महा कावे फिर भी आम जीवन के काफी करीब है ये माना जाता है कि ये रचना पहली दूसरी शताबदी में हिलंगो अडिगल ने रची थी जो चेरे राजा शेंगुट्टु वन के भाई थी मगर हो सकता है कि इसे कई सद्धियों बार लिखा गे नुपूर की जैए हो जैए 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 पहार की जैए हो अजब नगर या पुहार साक्षी अमर राज कुल के गउरब की जिसे उता कर सिर्फ लगर चाता कर दीगोर देश की इस पुखार नगरी की जैए हो जोला राज्य के बंदरगा पुहार में मनई का नाम का एक प्रसिध व्यापारी रहता था जो कई जहाजों का मालिक था उसकी बेटी कन्दगी बहुत खुबसूरत थी पुहार में ही मा शट्टूवन नामक एक धनी व्यापारी भी था उसका बेटा कोवलन एक सोलह वर्शिय युवक था कोवलन और कन्दगी के माता पिता ने उन्हें विवाह सूत्र में बांदने की थानी थन ने भाग दी मेरे कि तुम्हें पाया मैंने अम्रत के वर्दान सी विचित्र सागर मन्थन के अम्रित कलश से भी तुरलब स्वर्ग की अफसराएं लज्जा से मूझ पालें ऐसा सूंदर अरे तुम्हें इन आभूशनों और फूल मालाओं की क्या वश्यक्ता जो सूंदरी को बोजिल करके स्वयम ही खुल उठें तुम्हारा सूंदरी तो स्वयम ही एक आभूशन है खरा, पवित्र, अदुती है कितनी शांती है, बाहर भी, मन में भी हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है कन्नगी, तुम सुखी तो हो आपके सुख में मेरा सुख है मैं बहुत सुखी हूँ तो तुम अपना नेड़ा नहीं बदलोगी कितना केचे, किसी और संगीत सभा में आपके साथ चलोगी अच्छा देर हो जाए, तुछ इंता मत करना तैसे नहीं करूँ अच्छा ठीक है, मैं जल्दी आजब करूँ यह रही वो जगह ठीक है, तुम जल्दी तयार करो, तादा समय नहीं है आप चिंता ना करें, ऐसा सुन्दर मंच बनाऊंगा, कि माधवी का रूप चंदरमा जैसे दमक उठेगा ध्यान रहे, महाराज बदा रहेंगे, मन की चिंता ना करो, चितना चाहें लगाओ, लेकिन मंच ऐसा बनना चाहिए कि आप बेफिक रहें, मैं मंच उत्तमा और शास्त्रों के अनुसार बनाऊंगा आरम करो, ही भगवान, सब शुबमंगली हो सब शुबमंगली होगा सब को पता है, माधवी इस नगर की सर्वस्रेश्ट नर्तकी है और सुन्दर्ता में भी किसी से कम नहीं कि रहेे हो कि री ओप लुबमंगली हो कि is a 보ू जहीं कि लिच्तप्रव हूअ कर दो कर दो कर यहिए मादवी हाँ यही है मादवी आज हमारा भाग अच्छा है जो एक सधी और नर्थकी का आरंगे तरम देखने का अफसर मिला है जहां आप जाते हैं वहां इतनी अच्छी नाशनेवारी नहीं होती क्या सुना है पुहार भर में सबसे अच्छी नर्थकी है अब स्वा वारे माले तरू मुलेत कुल दे मुलेत कुल दे मुलेत कुल दे कुल दे काप पुए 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ हुआ है सब सुरक्षित है स्वामी 20 बक से हैं एक भी नहीं टूटा कि अरे वाह रोम की सर्वोतम मदिरा इनके बदले अच्छे दा मिलेंगे हमें अच्छा ये लो ये एक हजार स्वर्ण मुद्रा हैं इनको अपने पास समाल का रखना और कुछ भुक्तान करने हैं वो भी कर देना जी ये शोर कैसा हो रहा है तुम यहीं ठादो मैं जरा देखके आता हूं कि अच्छा अच्छा नंगर के व्यापारियो अच्छा अच्छा प्राइव लो जो भाक्यवान एक सास्टे अच्छा ब्राइवेगा उसे वड़ माना मिलेगी आर वही मेरी माध्री का स्वामी होगा बलो पास्टो में पाक्ते वाले पोकर में मुधोकर आए, एक साथ से सुएना मुद्रा आए, बोलो, कौन है वो बाक्यवान, बोलो अरे दे, मादू जी से ऐसे सुन्दरी कहा मिलेगी कोड ये को मौन अरत है ठीक है, ठीक है, तो गिनके दे लाइधा लाइणे, क्या हुआ साथी, क्या हुआ 995, 996, 997, 998 ये रही एक साथ्र मुद्रा है, गिनलो, लेकिन मैंने पहले का रहा है भई नहीं, इनकी सोवन मुद्राय मेरे हाथ में पहले आई, बोलिये स्वामी, आप माध्या को को लेने स्वाम जाएंगे या किसी को भेजेंगे? अभी चलेंगे? चलेंगे. मन्झुमदन आया गली गली ताकता, त्वार द्वार जाकता, नीन द्वजा पहराता लहराता, आया इंदु बदन मन्जु बदन आया इंदु बदन मन्जु बदन आया कन्ने का दनिष्टना पंच पूल माल बना निर्दाईने मुझको निषाना बनाया निर्दाईने मुझको निषाना बनाया इंदु बदन मन्जु बदन आया इंदु बदन मन्जु बदन आया गली गली ताकता द्वार बार जाकता गली गली ताकता द्वार पार जाकता फीलत वजा पहराता लहराता आया इंत वदन मंजुवदन आया जब कोवलन ने माधवी को अपनी बाहों में लिया तब वो उसके सौंदरे और गुणों पर मुक्त हो गया उसे अपूर्व आनन्द का अनुभव हुआ और वो बाकी सब कुछ भूल गया अपनी पतनी अपने घरबार को भी इस तरह कई दिन बीट गए लगू पर नगो खरू के प्यारे लगू पर नगो खरू के प्यारे प्यारे छोटे से नए फूर्व लगू पर नगो करू के प्यारे पहले को ढगते धरती को फिर करते पैदा तेज शूर् पिर करते पैदा तेज शूर् स्वामी को गया बहुत दीन हो गया है मैं चाहूं आपका संदेश लेकर कितना दयालू था मेरा प्रिय कितना दयालू था मेरा प्रिय साथ मैसर जीत गई कोई बात नहीं अब मेरी बारी है जीतने की तेकिये पार्सा अक्का क्या है वसल मना सौवी के घर से दासी आई है क्या करने है कोई जरूरी संदेश है जरूरी संदेश यहां क्यों आई अम्मा ने कहा है बहुत दिनों से आप घर नहीं आए आज आएंगे क्या बस ची स्वामी ठीक है सुन लिया जाओ अम्मा से क्या कहूं आप आएंगे नहीं नहीं अरे आप कहें नहीं मैं जाने कले नहीं उठा था मैं समझे आप हो तो दास हो गए तुम मैं क्यों उदास होने लगी मुझे लगा शायद मन भर गया है आपका मुझसे इसलिए मन तुम्हारा भर गया है मुझसे इसलिए चाहती थी कि मैं यहां चला जाओं यह क्या कह रहें आप हाँ तुम्हारे हाभाव से दिखता ही है मैं तो हसी कीती और आप मेरा धन खत्म होने के बाद ही तुम्हें असी तूजी भगवान के लिए आरोक न लगाई है बस करो तुम्हारा असली चहरा दिख गया है छल, कपट, स्वार्थ तुम्हे तो सिखाया ही यही जाता है इसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं है स्वामी बस बंद करो यह खेल अब इसमें कोई रस नहीं रहा किसी और को ठगने का जाल विशा रुख जाए स्वामी सुनो स्वामी क्या है? स्वामी ना अठक करो तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि स्वामी यहां नहीं है निकल जों यहां से वह चला भी गया था तो तुम यहां क्यों आई हो वह यहां आने वाला है नहीं इस घर के दरवाजे उस कपूद के लिए हमेशा हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं पूल की मर्यादा उसने धूल में मिला दी और वो भी इस नर्टकी के कारण दी चली जाओ, चली जाओ यहां से बड़ा कम सौमी कई महिनों से व्यापार ठप है हमारे ग्रहक दूसरे व्यापारियों के पास चले गए विक्री के लिए माल नहीं, मुफ्तान के लिए स्वर्ड नहीं बाजार में साख नहीं रही हम कहीं के नहीं रहें स्वामी, कहीं के अब मैं आ गया हूँ, चिंता न करो, सब ठीक हो जाएगा स्वामी, अक्का ने वापस बुलाया है और कुछ? क्षमा मांगी है, भूल हो गई, जबसे आप आए हैं, न खाया, न पिया रिदय न तोड़िये, ख्षमा कर दीजे स्वामी, वापस चलिए जाकर कहना अपनी अक्का से, मुँ उसे निकली हुई बात जैसे वापस नहीं आती मैं भी नहीं आने वाला, ये निर्णा है मेरा अक्षा तडब तडब कर मर जाएगी ऐसा ही सही कन्नगी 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 देवन्डी अम्मा, मैंने सुना है तुम्हारे बारे में, तुम फिक्र ना करो, मेरे स्वामी भी मुझे छोड़कर तीर थे आत्रा को चल दिये पर तुम्हारे स्वामी तो बुहार महीं है, आ जाएंगे तुम्हारे बात सही हो, परंतु मुझे रात को तरह तरह के दरावने सपने आते हैं कल रात को ही मैंने देखा, कि मैं और मेरे स्वामी कहीं दूसरी नगर में जा रहे हैं वहाँ पर कुछ लोगों ने मेरे स्वामी पर आरोप लगा दिया और उन्हें जूटे अपराद में फसा दिया तभी मैंने देवी का रूपधारन कर लिया और क्रोध में राजा और नगर को सर्वनाश का श्राप दे दिया लगता है पिछले जन्म में कोई मनौतिय धूरी रह गई पूर्व जन्म के कर्मों का फल है ये मुक्ति का है एकोपाई उस पवित्र स्थान के दर्शन करो जहां कावेली सागर को जा मिलती है वहां दो ताल है सोरे ताल और चंडर ताल उन दोनों तालों में जाकर स्नान करो और मंदिर में जाकर पूजा पाच करो सब ठीक हो जाएगा ब्याहतास्त्री के लिए उसका पती ही उसका परमेश्वर होता है पूजा के लिए उसे किसी मंदिर में जाने के आवश्चक्ता नहीं है के लिए सकते हैं है झाल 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 झाल